जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको पूर्णमासी से संबंधित जानकारी दे रहा हूँ। कार्तिक पूर्णमासी। कार्तिक पूर्णमासी का शास्त्रों में विशेष महत्व मिलता है और यह साल की सबसे बड़ी पूर्णमासी है। कार्तिक पूर्णमासी के दिन देव दीपावली मनाई जाती है। कार्तिक पूर्णमासी के दिन जो भी हम पूजा पाठ करते हैं, उपाय करते हैं, उसका विशेष महत्व होता है। कार्तिक पूर्णमासी वाले दिन भोलेनाथ प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। वही भगवान विष्णु हमारी हर मनोकामना पूरी करते हैं। कार्तिक पूर्णमासी के दिन के कई ऐसे उपाय होते हैं जो आपको ज़रूर करने चाहिए। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, कार्तिक पूर्णमासी को इस बार ग्रहण पड़ रहा है, चंद्र ग्रहण। ग्रहण के जो सूतक है सुबह से ही लग जाएँगे, इसलिए आठ तारीख को पूर्णमासी नहीं मनाई जाएगी, सात तारीख को पूर्णमासी मनाई जाएगी। लेकिन आठ तारीख को ग्रहण के बाद में छः बज के अठारह मिनट के बाद में फिर आप दान पुण्य ज़रूर करें और भगवान की पूजा पाठ ज़रूर करें, क्योंकि इस दिन सभी देवता पृथ्वी पर निवास करते हैं और वरदान देते हैं। सबसे पहला उपाय, पीपल वृक्ष पर आपको सात तारीख को जल चढ़ाना है। सबसे पहले लोटे में जल भरें और सबसे पहले सूर्यदेव को अर्घ देंगे, फिर उसके बाद पीपल वृक्ष पर जाकर के आपको जल चढ़ाना है। इस दिन पीपल वृक्ष की पूजा का विशेष महत्व है। उसके बाद में आपको भगवान शिव का अभिषेक करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए गाय के दूध से भगवान शिव जी का अभिषेक करेंगे। अभिषेक करने के बाद में भगवान को भस्मी अर्पण करेंगे, पुष्प अर्पण करेंगे और उसके बाद में आप बेलपत्र भगवान को अर्पण करना है। उसके बाद भगवान को मूली का धागा अर्पण करेंगे, माता पार्वती और भगवान शिव को, गणेश जी को, शिव परिवार को। उसके बाद में वहाँ पर आपको दीपक जला देना है और भगवान के सामने ही अपनी इच्छा बोल करके आपको अपनी मनोकामना बोलते हुए पुष्प अर्पण करने हैं ग्यारह, या कमल पुष्प मिल जाता तो कमल पुष्प अर्पण करें। इस दिन नौ राशियों को विशेष लाभ मिलने वाला है। इस दिन का बहुत बड़ा योग है, क्योंकि ग्रहण भी पड़ रहा है तो कई राशियाँ सावधानी भी बरतें और कई राशियों को विशेष लाभ मिलेगा। संतान का, धन का, मान सम्मान का, व्यापार उन्नति का, हर प्रकार का। तो इस दिन क्या करना है आपको? पहला पीपल वृक्ष पर जल चढ़ाना है, दूसरा भगवान शिव की पूजा करनी है, तीसरा भगवान विष्णु का पूजन करना है। भगवान को स्नान कराएँ। स्नान कराने के बाद में आप पुत्र की मनोकामना बोलते हो भगवान के सामने केले के फल अर्पण करें, तुलसी पत्र और आंवला अर्पण करें भगवान के सामने। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करते हुए आप यह चीज़ें भगवान को अर्पण करेंगे। उसके बाद में भगवान के सामने बैठ कर के आप मंत्र जाप करेंगे और भोज पत्र पर अपनी मनोकामना, अपनी इच्छा लिख करके भगवान को अर्पण कर देना है। यह अरदास होती है। आज के दिन जो व्यक्ति भगवान को अरदास लगाते हैं उनकी प्रत्येक इच्छा भगवान स्वयं पूरी करते हैं।
तो विशेष योग बना हुआ है, बहुत बड़ा योग बना हुआ है, आपको ज़रूर ये उपाय करना। उसके बाद में तीन सौ पैंसठ बत्ती जलानी है। ये पूजा करें, दान पुण्य करें, उसके बाद में तीन सौ पैंसठ बत्ती आपको जलानी है। एक गोला ले ले, शू का गोला होता है, उसकी में तीन सौ पैंसठ बत्ती रखें, उसी के अंदर आपको तेल डालना है, थोड़े से काले तिल डालने हैं। अब ये बत्ती ले जा कर के आपको पीपल वृक्ष के नीचे जला देनी है और वहाँ पर आपको 108 परिक्रमा देनी है। इस दिन भगवान को नैवेद्य अर्पण करें, मक्खन मिश्री का भोग लगाएँ, भगवान को अनेकों प्रकार के भोजन इस दिन अर्पण किए जाते हैं। जो भी आप कर सकें, जितना भगवान को आप भोग लगाएँ उतने पदार्थ आप भगवान को अर्पण करें और साथ ही अर्पण करना है तुलसी पत्र। पूर्णमासी के दिन जो व्यक्ति भगवान को तुलसी पत्र अर्पण करते हैं, उनके मन में जो भी इच्छा होती है वह इच्छा पूरी हो जाती है। तुलसी पत्र अर्पण करें, फिर केले का प्रसाद और जो भगवान सामने प्रसाद आपने रखा है वो खाएं, इससे आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। वृषभ राशि इस दिन बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। इस राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा, इनकी मनोकामना पूरी होगी। दूसरी जो राशि है वह है मिथुन राशि। मिथुन राशि इस दिन बहुत ही लाभान्वित रहने वाली है। पुत्र धन प्राप्ति का, मान सम्मान का योग है, बहुत ही अच्छे योग बने हुए हैं। अगली जो राशि है जिसका योग बहुत ही अच्छा बना हुआ है वह है सिंह राशि। सिंह राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा। चौथी राशि है कन्या राशि। कन्या राशि को विशेष लाभ मिलेगा। पांचवी राशि है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले इस दिन बेहद ही लाभान्वित रहने वाले हैं। छठवीं राशि है धनु राशि। धनु राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा और इनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। धनु राशि के बाद में जो राशि लाभान्वित रहने वाली है वह है मकर राशि और मीन राशि। ये राशियां बेहद ही भाग्यशाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। वैसे इस दिन सभी राशि वाले उपाय करें, सभी की मनोकामना पूरी होगी। दान पुण्य जरूर करना है, जितना संभव हो उतना दान पुण्य करें। भोलेनाथ आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी करेंगे। भगवान को इस दिन बेलपत्र, भांग, धतूरा, भस्मी, खीर का प्रसाद जरूर अर्पण करें। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।